Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज जो इस वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की हम डिस्कस करने वाले हैं, हम बात करेंगे अप्रेंटिसशिप वैकेंसीज का, जो कि निकाली गई है आपका IOCL से, यानी कि Indian Oil Corporation of India Limited से वेरियस पोस्ट के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आउट की गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट यहाँ पर चार सौ बेरासी पोस्ट के लिए निकाली गई है। और चलिए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे, क्या क्वालिफिकेशंस रखी गई है, अदरवाइज कौन कौन सी पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है, और ये स्टेट वाइज पोस्ट निकाली गई है, डिवीजन स्टेट क्या रहने वाला है, आपका सिलेक्शन कैसे होगा, फॉर्म कैसे आपको फिल करनी है, लास्ट डेट आपका और एज लिमिट वगैरह क्या रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। तो गाइस ये रही ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, ये पाइपलाइन डिवीजन से वैकेंसीज निकाली गई है, जो कि बिल्कुल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग में आती है। इसकी फॉर्म आपको कैसे फिल करनी है, कब से फिल करनी है, इससे पहले हम पोस्ट वाइज डिटेल्स की जानकारी हम पहले ले लेते हैं। गाइस टोटली पांच रीजन यहाँ पे बताया जा रहा है, लेकिन हम देख लेते हैं अलग अलग लोकेशन यहाँ पे जो कि टेंटेटिव रखी गया, number of seats and reservation का क्राइटेरिया। सबसे पहले बात करें वेस्टर्न रीजन से जो वैकेंसीज आउट की गई है, ये सभी वैकेंसीज आपकी पाइपलाइन के अंडर में आती है। तो सबसे पहले गुजरात में देख लेते हैं, वेस्टर्न रीजन में वेरियस ट्रेड वाइज आप देख लीजिएगा, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल ये सब में, तो यहाँ पर बम्पर वैकेंसीज आउट की गई है, जो कि टोटल गुजरात में नब्बे पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है। नेक्स्ट आपका आ जाता है राजस्थान। राजस्थान में टोटल छियालीस पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है। यहीं पर मैं बात करूं ईस्टर्न रीजन, ईस्टर्न रीजन की अब मैं तो वेस्ट बंगाल आता है, जहां पर चौवालीस वैकेंसीज है। नेक्स्ट आता है आपका जो कि वेस्ट बंगाल के बाद आपका बिहार में, बिहार में छत्तीस वैकेंसीज निकाली गई है। मैं से आपका असम में, असम में थर्टी वन वैकेंसीज है। उत्तर प्रदेश में आपका टोटल की बात करूं तो अठारह वैकेंसी आपका यूपी से भी निकाल दी गई है। नेक्स्ट यहाँ पे साउथ ईस्टर्न रीजन पाइपलाइन की मैं बात करूं तो उड़ीसा से यहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई है, इक्यावन वैकेंसीज है। छत्तीसगढ़ से यहाँ पर टोटल छः वैकेंसीज निकाली गई है। नेक्स्ट यहाँ पर झारखंड की मैं बात करूँ तो तीन वैकेंसी झारखंड से निकाली गई है। नेक्स्ट यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन पाइपलाइन हरियाणा में टोटल तैंतालीस वैकेंसीज है। पंजाब में बात करूं तो यहाँ पर सोलह वैकेंसीज निकाली गई है। ये ट्रेड वाइज ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैं अलग अलग ट्रेड वाइज इतनी लंबी बताऊं तो वीडियो एक घंटे की बन जाएगी। नेक्स्ट आपका दिल्ली की, दिल्ली से यहाँ पर इक्कीस वैकेंसीज आउट की गई है। फिर आपका यूपी, यूपी आपका देख सकते हैं सेंट्रल रीजन में, नॉर्दर्न रीजन में भी दे दिया गया है, तो यहाँ पर चौबीस वैकेंसीज निकाल दी गई है। नेक्स्ट है यहाँ पर उत्तराखंड, उत्तराखंड से छः वैकेंसी है। राजस्थान में भी आ जाता है नॉर्दर्न में तो तीन वैकेंसी है। नेक्स्ट यहाँ पे हिमाचल प्रदेश से, तो हिमाचल प्रदेश से भी टोटल यहाँ पे वैकेंसीज आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर भी झारखंड की तरह बिल्कुल तीन वैकेंसीज निकाल दी गई है। नेक्स्ट आपका है साउथर्न रीजन पाइपलाइन में, तो तमिलनाडु से बत्तीस वैकेंसीज है, कर्नाटका से टोटल तीन वैकेंसी है। नेक्स्ट है यहाँ पर आंध्र प्रदेश से, ओ यहाँ पर आंध्र प्रदेश से भी लगभग लगभग छः वैकेंसीज आउट की गई है। टोटल अलग अलग डिवीजन स्टेट वाइज में बात करूं तो चार सौ पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसीज निकाली गई है गाइस। कैटेगरी वाइज एक बार डिटेल से आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और ये पोस्ट कोड है, याद रखिएगा, ये पोस्ट कोड आपको काम आएगा ऑनलाइन फॉर्म फिल करते वक्त। यहाँ पर डिसेबिलिटी का कुछ क्राइटेरिया यहाँ पे एलिजिबिलिटी दिया गया है, तो खास करके जो डिसेबिलिटी कैंडिडेट हैं वो एक बार यहाँ पर चेक कर लीजिएगा गाइस। चलिए फाइनली बात करूं यहाँ पर मैं क्वालिफिकेशंस की, तो सबसे पहले टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप जो कि मैकेनिकल वाले अप्लाई करेंगे थ्री इयर्स का, या फिर आपके पास टू इयर्स का लेटरल एंट्री आफ्टर आईटीआई के बाद आपने डिप्लोमा किया है, one year ten plus two full time diploma आपके पास भी कोर्स है तो अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में आपका होना चाहिए। नेक्स्ट है टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप इलेक्ट्रिशियन के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, यहाँ पर भी दो साल के बाद आईटीआई के बाद दो साल का ही डिप्लोमा होता है लेटरल एंट्री वाला, तो आप अप्लाई डिप्लोमा किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा कहीं से भी या फिर पार्ट टाइम जैसे कि टेन प्लस टू से किए हैं या फिर टेन पास करके अपना डिप्लोमा किए हैं जैसे इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर में, तो you are eligible. Next यहाँ पर एक और वैकेंसी है technician apprenticeship telecommunication and instrumentation, यहाँ पर भी डिप्लोमा मांगी गई है, आईटीआई के बाद किए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Trade apprenticeship assistant human resource, यहाँ पर फुल टाइम बैचलर डिग्री आप देख सकते हैं, बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए, किसमें होना चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से आपकी हो आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट के लिए, इसमें भी बैचलर डिग्री आपका होना चाहिए, लेकिन ये कॉमर्स में बैचलर डिग्री होनी चाहिए तभी आप एलिजिबल हो। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए वैकेंसी फ्रेशर अप्रेंटिसशिप अप्लाई कर सकते हैं, तो सिंपली ट्वेल्थ पास कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर domestic data entry operator skill certificate holder twelfth pass आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे कई सारे skill certificate of domestic data entry operator में है तो आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने जो कि नेशनल स्किल से कोई भी यहाँ पे qualification framework any other recognised by the government या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा आपका है तो अप्लाई कर सकते हैं इस सर्टिफिकेट के। एज लिमिट की मैं बात करूँ तो अठारह साल से लेकर चौबीस साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को कट ऑफ ऑफ एज जो कि आपकी रखी गई है गाइस। ड्यूरेशन आपकी जो अप्रेंटिसशिप की जाएगी, जहां पर देख सकते हैं टेक्नीशियन के लिए एक साल, एक साल, एक साल होगी, लेकिन अगर आपने डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया या फिर डोमेस्टिक डाटा एंट्री के लिए तो यहाँ पर आपको पंद्रह मंथ की ट्रेनिंग होने वाली। यहीं पर मैं स्टाइपेंड की मैं बात करूँ, जब आप जॉब करें यानी अप्रेंटिसशिप करेंगे तो उस समय स्टाइपेंड मिलेगी गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि अप्रेंटिसशिप एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन या फिर नाइनटीन सेवेंटी थ्री के तहत आपको मिलती है। एग्जैक्टली कितनी मिलती है फुली अभी बढ़ा दी गई है, तो यहाँ पर कुछ बाद में हम यहाँ पे हो सके वीडियो इसकी डिटेल्स में अपलोड करूँ तो आपको सेटिस्फाई मैं कर दूंगा कि कितनी यहाँ पर सैलरी स्टाइपेंड मिलती है। एज लिमिट की छूट मिलेगी यानी कि रिलैक्सेशन मिलेगा एस टी एस सी वालों को फाइव ईयर, ओबीसी वालों को थ्री ईयर्स का। अगर आप अपर एज लिमिट वाले हैं जैसे कि पी डब्ल्यू डी तो यहाँ पर टेन ईयर की छूट मिलेगी। अब यहाँ पर सिलेक्शन जो क्राइटेरिया रहने वाला है टोटली रिटर्न टेस्ट होगा गाइस, आप देख सकते हैं अलग अलग यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे टोटली, और जिसमें से चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे और जो टोटल मार्क्स होंगे वो हंड्रेड मार्क्स का और हंड्रेड क्वेश्चन भी आपके रहने वाले हैं गाइस। यहाँ पर तो एक बार देख लीजिएगा सिलेक्शन क्राइटेरिया टेक्नीशियन के लिए आप अकाउंटेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किस किस के लिए कर रहे हैं, तो लगभग सौ मार्क्स का ही होगा, आपको इतना ध्यान हो। और वही रहेगा, जनरल इंग्लिश होता है, न्यूमेरिकल होता है, नेक्स्ट उसमें जनरल फिर मैथ होती है, रीजनिंग होगी और जनरल अवेयरनेस होगी। तो बेसिक बेसिक सा होता है, एकदम ईजी क्वेश्चन होता है, आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं। ड्यूरेशन आपको टाइम दिया जाएगा, देख सकते हैं वन ट्वेंटी मिनट्स, यानी कि लगभग एक सौ बीस मिनट, तो आप समझ सकते हैं दो घंटे का टाइम आपको दिया जा रहा है, तो काफ़ी टाइम है, आप अप्लाई कर दीजिएगा इजीली। आप अगर अप्लाई कर रहे हैं, आप एलिजिबल हैं तो बड़ी अपॉर्चुनिटी है गाइस। ऐसा मत सोचिएगा कि IOCL में अप्रेंटिसशिप करके उसके बाद बैठ दिया जाएगा। हाँ, हालांकि निकाल देता है, लेकिन उसके बाद कई सारी वैकेंसीज निकलती है। अगर आप IOCL से अप्रेंटिसशिप भी करते हैं, आप कहीं पर अप्लाई भी करते हैं, तो एक बहुत बड़ा जो है वो क्राइटेरिया आपके लिए ओपन हो जाता है, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म आपके लिए ओपन हो जाएगा। प्राइवेट में भी जॉब करते हैं तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटीज मिलती है। चलिए, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, सबसे पहले डिप्लोमा वाले के लिए मैं बात करूं तो MHRD पोर्टल पे आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप ट्वेल्थ पास कैंडिडेट कुछ भी फॉर्म फिल कर रहे हैं तो अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। फॉर्म कैसे फिल करनी है तो इसकी फॉर्म है, इसके ऑफिशियल वेबसाइट से वेबसाइट पे विजिट करके फॉर्म फिल करना है, जो कि आपको यहाँ पर लिंक मिलेगा चार नवंबर 2020 को। जी हाँ दोस्तों, आप चाहते हैं मैं इसकी फॉर्म वाली वीडियो बना दूं तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा आप। नेक्स्ट इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है बाईस नवंबर को इसका फॉर्म जो कि लास्ट डेट रखी गई है, छः बजे तक इसका फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। रिटर्न टेस्ट टेंटेटिवली छः बारह यानी कि छः दिसंबर जो रखी गई है टेंटेटिवली IOCL है गाइज, ये करवा ही देता है, ये बहुत बड़ा ज़िद्दी है। तो अब जिसके लिए अप्लाई कर रहे हैं एक बार यहाँ पर देख लीजिएगा कहाँ कहाँ पर आपके जैसे एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह जो है वो होने वाली है गाइज। और लगभग यहीं पर भी आपका सिलेक्शन होगा, देख सकते हैं जहाँ पर अलग अलग स्टेट में, ये बहुत बड़ी अच्छी बात है। तो होपफुली गाइस यही है जनरल इन्फॉर्मेशन समझ आ चुका होगा। फिर भी कहीं डाउट लगे कमेंट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।